नमस्कार आप सभी को, मैं यक्ष निर्माण फाउंडर Vastu Yaksha. होप सो आप सभी ठीक होंगे, आपकी फैमिली ठीक होंगी। आज हम बात करते हैं transit of jupiter. नाड़ी एस्ट्रोलॉजी में ट्रांजिट का बहुत अच्छे से यूज़ किया जाता है, साथ के साथ प्रोग्रेशन का भी बहुत अच्छे से यूज़ किया जाता है, जिसके द्वारा आप अपनी लाइफ के इवेंट्स को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे transit of jupiter. यदि बृहस्पति पहले भाव से गोचर करता है या पहले भाव के स्वामी पर गोचर करता है तो उसका आपके दैनिक जीवन पर क्या असर होगा। जातक में आत्मविश्वास बढ़ जाएगा और सकारात्मक दृष्टिकोण का विकास हो जाएगा। जब भी बृहस्पति First House से गोचर करते हैं तो ऐसे नेटिव की जो पर्सनालिटी है और आत्मविश्वास है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है, बढ़ जाता है, जिसके जिसके कारण इसके जीवन में इसका व्यक्तित्व संवरने लगता है। इसकी जो पर्सनालिटी है वो एक्सप्रेसिव हो जाती है, लोग इनसे बात करना पसंद करते हैं, इनके विचारों को समझना पसंद करते हैं। First House हमारी बॉडी लैंग्वेज का है, हमारी पर्सनालिटी का है। First house lord भी हमारी body language, personality, thought process, hairs and इन चीज़ों को बताता है। जब भी First House पे से jupiter ट्रांजिट करता है या First House lord के ऊपर से, तो हमारी ओवरऑल ग्रोथ होती है, क्योंकि jupiter एक शुभ प्लेनेट है। नाड़ी एस्ट्रोलॉजी में jupiter को जीव बोला गया है, यानी नेटिव। ऐसे इंसान के पास नए अवसर आना स्टार्ट हो जाते हैं, नई नई उम्मीद आना स्टार्ट हो जाती हैं, नए नए लाभ होते हैं। नेटिव को बहुत सारे फायदे होते हैं, जीवन में उत्साह का संचार होता है। देखिए, jupiter हीलिंग प्रॉपर्टी को भी बताता है। यदि आप पहले से बीमार हैं तो आपके स्वास्थ्य में सुधार होने की आशंका होती है, सुधार आ सकता है। किसी भी कार्य में सफलता मिलने के आसार होते हैं, कार्य सिद्धि हो जाती है। यदि कोई काम पेंडिंग है, कोई काम काफ़ी समय से अटका हुआ है, तो आपको उसको कंप्लीट करने में परेशानी नहीं होगी और कार्य संपूर्ण होगा। आपके अंदर नए विचार आते हैं, नए विचार उत्पन्न होते हैं और समस्याएँ जो आपके जीवन में आती हैं उनको आप अपने जीवन में हटा पाएंगे, उनसे निकलने या उनसे हल लेने का तरीका आप ढूंढ लेंगे। व्यक्ति अपने जीवन में दिशा से संतुष्ट, यानी जिस डायरेक्शन में नेटिव जा रहा है वहाँ पर संतुष्ट हो जाएगा, उस दिशा में संतुष्ट होगा और खुश और महसूस खुश महसूस अपने आप को फील करने लगता है। ऐसे नेटिव का लक बहुत अच्छा चलना स्टार्ट हो जाता है और उसके जीवन में शुभ घटनाएं होना स्टार्ट हो जाती है। जब भी बृहस्पति First House से गोचर करेगा तो आपके जीवन में ग्रोथ होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। नाड़ी एस्ट्रोलॉजी को कोर्स आप में से कोई भी स्टूडेंट करना चाहता है तो Vastu Yaksha के यूट्यूब चैनल पर कमेंट कर सकता है या Vastu Yaksha के व्हाट्सएप नंबर पर डिटेल लेके कोर्सेज में एनरोल कर सकते हैं। Nine four one six seven three four seven two eight ये Vastu Yaksha का नंबर है, यहाँ पर आप डिटेल ले सकते हैं। धन्यवाद आप सभी का। आज की वीडियो में इतना ही।